हेलो व्हाट्सअप गाइस, नमस्कार, स्वागत है आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम बात करेंगे pi coin के बारे में। pi coin में आपको पता है कि क्या हालत है मार्केट के अंदर, क्या उसके अंदर एक हाइप आया था, क्या उसके ऊपर एक हाइप बढ़ा के उसके बाद में उसकी रेट थी लगभग ट्वेंटी डॉलर के आसपास, ट्वेंटी फाइव डॉलर के आसपास, और उसके बाद में हाइप बढ़ी, ट्रेडर बढ़े और उसकी जो प्राइस थी वो आपको भी पता है कि कितनी गई है। आप अंदाज़ लगा सकते हैं कि कितनी प्राइस गई है लगभग लगभग। अभी मैं आपको यहाँ पे अगर सर्च करते हैं हुओबी ग्लोबल के ऊपर ये लिस्ट हुआ है और आज की डेट में इसकी जो प्राइस है वन हंड्रेड सिक्सटी वन डॉलर। यहाँ पे अगर चार्ट को हम एक बार चेक करते हैं तो इस जगह आप चेक कर सकते हैं, ये इसका चार्ट है ओरिजिनल, और हम ट्रेडिंग व्यू का चार्ट चेक करेंगे क्योंकि इसमें सही तरीके से दिखेगा नहीं, ठीक है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, जब इसकी प्राइस थी तो थर्टी फाइव डॉलर के आसपास थी, उसके बाद में पंप होना स्टार्ट हुआ, लगभग तीन सौ पच्चीस या फिर तीन सौ तैंतीस डॉलर के आसपास गया। तब मैंने एक वीडियो बनाया था, वो आप जाके देख सकते हैं। मैंने यही बताया था ये कॉइन क्या पता वन थाउजेंड डॉलर को भी टच कर सकता है, परंतु अगर यहाँ पे परचेज करते हैं तो अपना पैसा सौ डॉलर का दस डॉलर या फिर बीस डॉलर भी हो सकता है, ठीक है। तो रिस्क मैनेजमेंट लेके चलना था। उसके बाद में यहाँ से तुरंत डंप किया, पंप किया, डंप किया, पंप किया, यानी कि ये भी एक तरह का सफ़ेद स्कैम चल रहा है जो आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों पहली बात तो pi coin जो है मार्केट के अंदर इसकी मेन नेट के ऊपर लॉन्च नहीं हुआ है, जो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। कॉइन मार्केट कैप के हिसाब से अगर हम इसको चेक करते हैं तो ये आप इसको पढ़ सकते हैं, अभी तक मेन नेट के ऊपर लॉन्च नहीं हुआ है और इसमें ज़्यादा हाइप बनी थी। अभी जस्ट सोलह हज़ार का प्राइस था और यहाँ पे अभी तेरह हज़ार के आसपास आ चुका है। और यहाँ पे अगर चेक करते हैं तो ये अभी वन हंड्रेड एटी डॉलर के आसपास था और ये अभी आ गया वन हंड्रेड सिक्सटी डॉलर के आसपास। यहाँ पे अगर कॉइन मार्केट कैप के हिसाब से अगर इसको और भी चेक कर दे तो हुओबी ग्लोबल के ऊपर यहाँ पे अभी भी रिफ्रेश नहीं किया तो ये आप चेक कर सकते हैं। इसकी जो प्राइस थी तेरह हज़ार थी, बीटमार्ट के ऊपर तेरह हज़ार थी और यहाँ पे तेरह हज़ार छः सौ इसके ऊपर, और बिकोनॉमी एक्सचेंज के ऊपर छः सौ सत्ताईस रुपये, एक्स टी डॉट कॉम के ऊपर पाँच सौ तेईस रुपये, सुपर ई एक्स के ऊपर छः हज़ार तीन रुपये। तो ये एक लोगों के साथ में एक आ, मतलब कम्युनिटी बना के एक सबसे बड़ा, ये आप इसको क्या बोलेंगे पता नहीं, बाकी ये आप जो है वो आपके सामने है, ठीक है।
तो इतना बड़ा प्राइस लेके जाना मतलब एक सोचने वाली बात है भाई, इतना बड़ा प्राइस लेके जाके अब इसको ला के पटकेंगे दस रुपये के पाँच रुपये के आसपास, उसके बाद में क्या पता एक रुपये बनने आ जाए, वो बड़ी बात है। क्योंकि लोगों के पास मार्केट के अंदर पी कॉइन बहुत है, किसी के पास एक लाख है, किसी के पास पाँच लाख है, किसी के पास दस हज़ार है, किसी के पास दस लाख भी है, ऐसे लोग हैं जिनके पास दस लाख भी है, ठीक है। तो thank you so much. Video अच्छा लगा तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बाकी रिस्क मैनेजमेंट लेके चलना है। और ये जो मैंने आपको बताया था भाई गिरेगा गिरेगा, आज की डेट में गिर चुका है। और थैंक यू सो मच, धन्यवाद।
धन्यवाद।
और आपको क्या लगता है वापस ये थ्री हंड्रेड डॉलर के आसपास क्रॉस करेगा या नहीं करेगा, वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you.